revisioneverything में एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए, भारतीय संविधान में हम लोगों ने भाग एक और भाग दो को पढ़ा है। भाग एक में हमारा संघ और उसका राज्य क्षेत्र है, जबकि भाग दो में नागरिकता है, जिन, जिसे हम लोगों ने अच्छे से पढ़ लिया है। तो आज हम संविधान का भाग तीन देखेंगे, जो कि हमारा मूल अधिकार से संबंधित है। देखिए, मूल अधिकार अनुच्छेद 12 से अनुच्छेद 35 तक है। तो देखिए, मूल अधिकार कहते किसे हैं, इसे सबसे पहले हम समझ लेते हैं। देखिए, मूल अधिकारों को नैसर्गिक अधिकार कहा जाता है क्योंकि ये हमें जन्म के बाद ही मिल जाते हैं। कब मिल जाते हैं? जन्म के बाद ही। देखिए, जो नागरिकता था वो हमें जन्म के बाद ही मिला था, लेकिन हमारे माता पिता के आधार पर। जैसे हमने बताया था कि नागरिकता के कारण ही हमारा पैन कार्ड बन जाता है, हमारा आधार कार्ड बन जाता है। देखिए, जो पैन कार्ड बनता है वो भी 18 साल के बाद ही बनता है, और जो हमारा आधार कार्ड बना हुआ है वो हमें हमारे माता पिता के आधार पर ही मिला हुआ है। तो वो हमें जन्म के आधार पर नहीं मिलता है, बल्कि हमारे माता पिता के आधार पर ही हमें मिला हुआ है। जबकि जो मूल अधिकार है ये हमें जन्म के तुरंत बाद ही मिल जाता है। देखिए, मूल अधिकारों को ही मैग्ना कार्टा कहा जाता है। देखिए, मैग्ना कार्टा एक फ्रेंच शब्द है जिसका अर्थ ही मूल अधिकार होता है। जैसे डॉग मान लीजिए कैट माने बिल्ली, बिल्ली माने कैट, वैसे ही मैग्ना कार्टा माने मूल अधिकार, मूल अधिकार माने मैग्ना कार्टा। इसमें आप लोग कंफ्यूजन मत होइएगा कि मैग्ना कार्टा का मतलब होता क्या है। देखिए, जो मूल अधिकार है इसे यूएसए के संविधान से लिया गया है। ओके, आई होप आपको मूल अधिकार क्या है पता चल गया होगा। तो अब आगे अनुच्छेद देख लेते हैं। देखिए, सबसे पहले अनुच्छेद 12 देख लेते हैं। अनुच्छेद 12 में है हमारा मूल अधिकार की परिभाषा के मूल अधिकार होता क्या है, मिलेगा कैसे, मतलब इन सब के बारे में चर्चा की गई है। उसके बाद है अनुच्छेद 13, जिसमें अल्पीकरण किया गया है। अल्पीकरण कहने का मतलब है कि कोई भी ऐसा नियम कानून नहीं बनेगा जो किसी के मूल अधिकार का हनन करे। अब वो कानून चाहे कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कोई ऐसा नियम कानून बने जो किसी के मतलब किसी के मूल अधिकार का हनन करे। मान लीजिए वो कानून पहले से ही बना हुआ हो या फिर बाद में ऐसा बनाया जाए, तो मतलब ऐसा कोई भी कानून मान्य नहीं होगा जो किसी के मूल अधिकारों का हनन करे। और यह बात कही गई है अनुच्छेद 13 में। आई होप आपको अनुच्छेद 12 और अनुच्छेद 13 समझ में आ गया होगा। तो हम आगे बढ़ते हैं अनुच्छेद 14 से 18, जो कि है हमारा समता या समानता का अधिकार।
अनुच्छेद चौदह से अनुच्छेद अठारह। देखिए, अनुच्छेद चौदह में कहा गया है, विधि के समक्ष समानता, अर्थात कानून के सामने सब समान है। यह व्यवस्था ब्रिटेन से ली गई। ये बहुत ही ज़रूरी है कि विधि के समान समक्ष समानता कहाँ से ले गए, वो है ब्रिटेन से। विधि के समान मतलब विधि के समक्ष सब समान है, वो चाहे पीएम हो, सीएम हो या कोई भी हो, विधि के समान सब समान है, विधि के समक्ष सब समान है। जबकि कानून के समक्ष संरक्षण की व्यवस्था अमेरिका से ली गई है। देखिए, कानून जो कि हमारे पुलिस वगैरह फॉलो करते हैं वो है कानून, जबकि विधि जो कहा गया है ये हमारा जज से रिलेटेड है कि जज के सामने सब समान होंगे, और जबकि है हमारा कानून के समक्ष संरक्षण, ये मतलब जो पुलिस वगैरह होते हैं उनके समा मतलब उनके समक्ष संरक्षण की बात अनुच्छेद चौदह में कही गई है। और ये याद रखिएगा कि विधि के समक्ष समानता ब्रिटेन से ली गई है, जबकि कानून के समक्ष समानता अमेरिका से ली गई है। उसके बाद है अनुच्छेद पंद्रह, जाति, धर्म, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर सार्वजनिक स्थान पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। आप किसी भी जाति से हो, किसी भी धर्म से हो, कोई भी लिंग हो, मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर, कोई भी, आपका जन्म स्थान चाहे आप किसी भी राज्य से हो, किसी भी जगह से हो, इसके आधार पर आपसे भेदभाव नहीं किया जाएगा। उसके बाद है हमारा अनुच्छेद सोलह, लोक नियोजन में समानता। लोक नियोजन कहने का मतलब है कि सरकारी नौकरी माने कोई भी नौकरी वगैरह होगी उसमें सबको समानता दी जाएगी। ये नहीं कि आपको इतना आपको उतना मिलेगा, नहीं, सबको बराबर सम्मान लोक नियोजन में समानता मिलेगी, सबको सरकारी नौकरी में समानता मिलेगी। इनमें पिछड़े वर्ग के लिए कुछ आरक्षण की चर्चा है। कहने का मतलब है, देखिए, कुछ समाज में ऐसे लोग हैं जो कि बहुत ही ज्यादा पिछड़े हुए हैं, तो उनके लिए पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन यानी सकारात्मक भेदभाव किया जाता है, जैसे कि एस सी, एस टी और ओबीसी को आरक्षण दिया गया है। भले ही लोक नियोजन में समानता कहा गया, लेकिन जो हमारे समाज के अति पिछड़े वर्ग के लोग हैं उनको थोड़ा बहुत आरक्षण दिया गया है ताकि वो भी समाज के साथ आगे बढ़ सके, इसको गलत नहीं माना जाएगा। उसके बाद है अनुच्छेद सत्रह, अस्पृश्यता का अंत, यानी कि छुआछूत, आप छोटे आप नीचे, आप अमीर आप गरीब, माने छुआछूत जो है उसको बंद किया गया है अनुच्छेद सत्रह में। और उसके बाद है हमारा अनुच्छेद अठारह, जिसमें कहा गया है उपाधियों का अंत, यानी कि आप कोई भी उपाधि नहीं धारण कैसे कर सकते, जैसे सर, कैसरे हिंद, मतलब पुराने जमाने में बहुत सारे लोग उपाधियां धारण करते थे, है ना। तो आज के टाइम पे कोई भी उपाधि धारण नहीं कर सकता। लेकिन इसका अपवाद ये है कि माने कोई भी ऐसी उपाधि हो जो आप शिक्षा प्राप्त करके जो प्राप्त कर सकते हैं, कोई भी व्यक्ति प्राप्त कर सकता है उच्च शिक्षा से या किसी प्रकार से, उसको मतलब पॉजिटिव ही माना गया है, उसका अंत नहीं किया गया है। जैसे पुलिस वालों का हो गया, ये टीचर, प्रोफेसर, वकील, पीएम, सीएम, माने ऐसी जो भी उपाधियाँ हैं जो कोई भी व्यक्ति प्राप्त कर सकता है अपनी मेहनत से, उन सब का अंत नहीं किया गया है, बल्कि कुछ ऐसी उपाधियों का अंत किया गया है जो एक आध लोगों को ही मिलता है। आई होप कि आपको अनुच्छेद चौदह से अठारह समझ में आ गया होगा। देखिए, अगर हम एक बार में ही बारह से पैंतीस तक समझाएँगे तो समस्या हो जाएगी, है ना? तो इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके हम इसको देखेंगे। तो आज हमने देखा है समता का अधिकार, फिर इसके आगे अगला वीडियो हम फिर से लेके आएँगे जिसमें हमारा उन्नीस से बाईस तक होगा, है ना? तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.